हमले के एक दिन बाद फिर सेवा देने पहुंचे हैं बादल आज श्री केस गढ़ साहिव में सेवा दे रहे हैं सुखवीर सिंग बादल कल गोल्डन टेंपल में आपने देखा था कि उन पर जान लेवा हमला हुआ सुखवीर बादल की सुरक्षा में भारी सुरक्षा वलकी पहले से ही उनकी सिक्योरिटी काफी टाइट थी लेकिन हमले के बाद संख्या और बढ़ा दी गई है एक बाद फिर से हमले के बाद तस्पीर आप देख सकते हैं वो अपनी सेवाएं देने के लिए पहुंचे हैं सुखवीर सिंग बादल को आप देख सकते हैं लेकिन पहल था वो बाद बाल बच गए थे लेकिन उसके बाद जूद भी आज देखिए क्योंकि उनको सजा सुनिये देखिए हम हमले की एक बाद फिर से वो तस्पीर आपको दिखा रहे हैं नारायन सिंग चोड़ा को आप देख रहे हैं बहुत आसानी से एंट्री ली और जैसे ही व बड़ी घटना के होने से उनको बचा लिया बड़ी घटना होते होते इसलिए मुस्तेदी के तहत ये हादसा टल गया दो तस्पीरें कल की और एक आज की तस्पीर कल जान लेवा हमला गुआ वो तस्पीर हम आपको दिखा रहे हैं यही है वो हमलावर जो आप रैड सरकल मे देख रहे हैं आज फिर से सेवा देने पहुंचे हैं बादल और आज की तस्पीर आप देखे यानि कि वो क्योंकि उनको सजा मिली है उनको जाना था लेकिन हमले के बाद ये कयास लगाय जा रहे थे क्योंकि सुरक्षा का सवाल है तो शायद वो ना पहुंचे लेकिन फिर और इसी पर एक और अपडेट आपको बता देते हैं, बड़ी खबर हमने के बाद गोल्टन टेंपल की सुरक्षा भी काफी बढ़ा दी गही है, सुरक्षा में इजाफा कर दिया गया है, गोल्टन टेंपल के चप्पे चप्पे पर पुलिस की तैनाती है, यानि कि पूरा गो इस समय आप देख पा रहे हैं कि कल जिस तरह से पंजाब के पूर्ब उपमुख्यमंतरी सुग्वीर सिंग बादल के उपर हमला किया गया था और उस हमले को नकाम कर दिया गया था, फिलाल इस समय हम रोपड के श्री अनांदपुर साहब केशगर साहब में हैं, जहां पर स जो सेवा है, जो धार्मिक सेवा है, वो शुरू हो चुकी है, और सामने आपको सुग्वीर सिंग बादल बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन वही पर अब भारी तादान में बेशक पुलिस का यहां पर पर परबंद किया गया है, लेकिन वहीं पर मैं आपको दिख सुग्वीर सिंग बादल सेवा करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं, और आसपास जो सुरुक्षा घेरा है, वो काफी सक्त कर दिया गया है, बेशक जहां पर भारी तादाद में जो अकाली दल के जो कारे करता है, यहां पर पहुंचे भी हुए हैं, उनसे भी बाचीत करने के बाद आज सुरुक्षा बवस्ता ठीक है? क्योंकि इन्होंने पिंजाब में अमन शान्ती भाई चारक सांज बना के रखी है, कमिशनर कोछ और बोल रहे हैं, कमिशनर तो सरक्षरम आती है, वैसे तो मैं बड़े लंबे समय से उनको जानता हूं, इतने गिर गए हैं आफिसर्स, स्पाइन रीड की हड़ी खतम हो गई कमिशनर की क्या ड्यूटी बनती थी, वहां पे प्रॉपर सेक्योरिटी अरेंजमेंट हो, अपना फेलियर, अपनी कॉम्पलिसिटी, अपनी मिली बोगत, पंजाब सरकार और पंजाब पुलिस चुपाने के लिए क्या घटिया बातें कर रही हैं, मुझे शरम आता है कि पं सेवा निभाई जा रही है, तो सुरक्षा बंगवस्तों को लेके आप संतोष्टों, जिस तरह से कल गोल्डन टेंपल के बाहर जो घटना करम हुआ। जाने के लिए, जो एक निया एंगल दिया, कि ये सिंपती की वज़े से भी हो सकता है, सिंपती लेने के लिए कराया जा सकता है, तो वो एक शर्मनाक बयान था, पंजाब पुलिस का, मैं गुर्पित भुलर साफ से पूछना चाहता हूं कि क्या आप ये जो चोड़ा है, इ सदा सुबीर सिंग बादल. जो है, सारे का सारा जो बंदो बस्त है, वो अब श्रोमनी अकाली दल के कारे करताओं ने संभाल लिया है. कैमरामेन गंबीर सिंग राणा के साथ बिशाल एंग्रिश गुर्दवारा केसकर साहिब अनन्द पुल.